हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? इन्वेस्टिंग विद Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट में। अब बात करेंगे हम bank nifty की जो परफॉर्मेंस जो है वो हमें Monday के दिन कैसी देखने को मिल सकती है और क्या कल के दिन में जो जो चीज़ें मैंने आपको टेलीग्राम ग्रुप में बताई थी वो कैसे कैसे परफॉर्म करके दिखाई है मार्केट ने, और अभी किन चीज़ों का आप लोगों को नेक्स्ट डे ध्यान रखना है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। और अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ऑल पर जरूर सेलेक्ट करें ताकि जितनी भी वीडियोस अपलोड हो आप लोगों तक तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो ये आ चुका है, अभी हम bank nifty के चार्ट पे आ चुके हैं, पंद्रह मिनट के फ्रेम पे हैं, ठीक है। पंद्रह मिनट के देखिए, हमेशा एक फ्रेम के ऊपर कभी भी आप लोगों को काम नहीं करना चाहिए। पाँच मिनट के फ्रेम पे ही अगर आप काम करें तो कई कई बार क्या होता है कि फेक ब्रेकआउट भी जो है हमें देखने को मिल जाता है मार्केट में और जिससे सही अंदाजा नहीं आता है। तो यहाँ पे कल के दिन जो सबसे मेन चीज़ थी वो ये थी कि यहाँ पे मार्केट अपनी ओपनिंग देते हुए नजर आया था हमें इस लेवल पे। ये जो रेंज थी यहाँ पे मार्केट ने अपनी ओपनिंग दी थी इक्कीस मार्च ना सॉरी इक्कीस अप्रैल यहाँ पे ओपनिंग दी थी अपनी मार्केट ने, और इसको जो है टच किया था अपने किसको, एक रेजिस्टेंस जो था, ऑलमोस्ट हम जो रेजिस्टेंस लेके चल रहे थे बयालीस हजार तीन सौ नब्बे पॉइंट्स के आसपास का जो एक रेजिस्टेंस हम लेके चल रहे थे, और उसको जो है टच करके वापसी दोबारा से स्टॉक में करेक्शन देखने को मिली थी, ठीक है। अब यहाँ पे कौन सा पैटर्न जो है कल के दिन में फॉलो हुआ, ये मार्केट ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे और ये ऐसे। ये जो ट्रायंगल मैंने ड्रॉ की थी, ये जो ट्रेंड लाइन जो मैंने ड्रॉ की थी, यहाँ पे इसने ब्रेकआउट दिया तो अच्छा खासा यहाँ पे ऑलमोस्ट दो सौ पॉइंट्स के आसपास का जो है यहाँ पे हमें एक अच्छा मोमेंटम मिला, और उसके बाद जो एक सपोर्ट लेवल भी हम लेके चल रहे थे बयालीस हजार रुपए का, ठीक, सॉरी पॉइंट्स का। यहाँ पे ऊपरी तौर पे जो रेजिस्टेंस है वो है तैंतालीस हजार तीन सौ नब्बे, बयालीस हजार तीन सौ नब्बे का, और जो सपोर्ट लेवल है वो है बयालीस हजार का। तो बयालीस हजार को जैसे ही टच किया उसके बाद ने जो है दोबारा से मार्केट हमें पॉजिटिव मोड में देखने को मिली, और उसके बाद से अब यहाँ पे दोबारा से कल के दिन क्या-क्या परफॉर्मेंस हो सकती है। पहली चीज तो ये ध्यान रखिए कि यहाँ पे एक ब्रेकआउट ये देखने को मिला था हमें, ठीक है। उसके बाद से जो पॉजिटिव मोमेंटम आया, ये एम बना, एम यानी कि स्ट्रेंगल से ब्रेकआउट दिया तो यहाँ पे स्टॉक में दो सौ पॉइंट्स के आसपास का एक जो है अच्छा खासा मोमेंटम दिखाया था, ठीक है। अब कल के दिन क्या परफॉर्मेंस दिखा सकता है मार्केट Monday के दिन में, तो अगर उसको ध्यान दें तो यहाँ पे देखिए अभी जो है मार्केट अपने इस सपोर्ट लेवल के आसपास है, ये वाला जो है, ये जो नेक लाइन थी एम की, ये जो एम की नेक लाइन थी इसके आसपास सपोर्ट ले रहा है अभी स्टॉक मार्केट जो है। और यहाँ से अगर मार्केट क्या क्या सिनेरियो कल के दिन बन, Monday के दिन बनेंगे, तो अगर पहले बात मान लीजिए कि मार्केट अगर गैप अप ओपनिंग हो जाती है, ठीक है, कहीं यहाँ पे गैप अप ओपनिंग हो गई, तो मार्केट अगर यहाँ पे धीरे धीरे करके ऊपर निकलती है और यहाँ पे इस बयालीस हजार तीन सौ नब्बे के जो रेजिस्टेंस है इसको ब्रेक करके एक रिटेस्ट करके ऊपर निकलती है, तो यहाँ पे हम कॉल की तरफ बैठ जाएंगे और पहला हमारा जो टारगेट होगा बयालीस हजार पांच सौ तैंतालीस का होगा, ठीक है। अब सेकंड सिनेरियो क्या बनता है कि अगर मार्केट मान लीजिए फ्लैट ओपन होती है, यहाँ पे किसी इसी रेंज में यहाँ पे फ्लैट ओपन हो जाती है इसी पे, ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि अगर मार्केट यहाँ पे एक फ्लैट ओपन होके यहाँ पे ऊपर जाती है और एक रिटेस्ट करके इस लाइन ट्रेंड लाइन के ऊपर सपोर्ट लेके धीरे धीरे करके ऊपर निकलती है, तो हम यहाँ पे लो क्वांटिटी के अंदर जो है ऊपरी स्तर के लिए सी यानी कि कॉल लेके हम बैठ सकते हैं और इस रेंज तक बयालीस हज़ार तीन सौ अस्सी की रेंज तक, ठीक है। यहाँ पे हमारे जो है शॉर्ट टर्म टारगेट्स हमें इस अचीव हो सकते हैं और इसके बाद अगर बयालीस हज़ार तीन सौ नब्बे का जो सपोर्ट जो रेजिस्टेंस है उसको ब्रेक करती है तो हमें काफ़ी अच्छा जो है पॉजिटिव मोमेंटम यहाँ पे दोबारा से मार्केट के अंदर देखने को मिल सकता है। थर्ड सिनेरियो क्या कहता है कि अगर मार्केट मान लीजिए गैप डाउन ओपन हो जाती है और यहाँ पे अगर दोबारा से रिटेस्ट करती है अपने इस सपोर्ट लेवल को, बयालीस हज़ार का जो सपोर्ट लेवल है इसको अगर रिटेस्ट करती है और उसके बाद से पॉजिटिव मोमेंटम के साथ निकलती है तो अपने डे हाई को जब तक ब्रेक नहीं करेगी तब तक हम कोई भी ट्रेड नहीं करेंगे। अब जब इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करेगी तो हम यहाँ पे कम क्वांटिटी के अंदर बयालीस हज़ार तीन सौ नब्बे अस्सी की रेंज तक के टारगेट्स हम लेके चल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जाके एक रेजिस्टेंस जोन है और यहाँ पे मार्केट इस रेजिस्टेंस जोन को दो बार टच करके दोबारा दो बार नीचे आ भी चुकी है। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखनी है। और अगर मार्केट यहाँ पे गैप डाउन जो है ओपनिंग होती है यहाँ पे और इस चीज़ को अगर यहाँ पे मान लीजिए इसको ब्रेक कर देती है, बयालीस हज़ार सपोर्ट को ब्रेक कर दे, तो आपको सीधा सीधा जो है इकतालीस हज़ार आठ सौ सड़सठ पॉइंट्स के अराउंड जो है यहाँ पे हमें पुट की तरफ जो है बैठ जाना है। सुबह पहले एकदम से ट्रेड नहीं लेते हैं कभी भी, हमेशा ध्यान रखें इस चीज़ का कि मार्केट कैसे परफॉर्म कर रही है, ये हमें हमेशा ध्यान रखना चाहिए। और हमेशा इन चीज़ों का हमेशा ध्यान रखें कि मार्केट अपने पुराने जो रेजिस्टेंस होते हैं, पुराने जो सपोर्ट लेवल्स होते हैं, उनको हमेशा फॉलो करती है। और यहाँ पे देखिए दो बार इस लेवल को फॉलो किया, यहाँ पे इसको दो बार फॉलो किया और यहाँ पे अभी बीच में ही कहीं पे हमें यहाँ पे मार्केट देखने को मिली। और कल के दिन ये जो एम एम बना था कल के दिन मार्केट के अंदर और इसको जब ब्रेकआउट दिया तो यहाँ पे हमें शानदार पॉइंट्स की गिरावट भी देखने को मिली और यहाँ पे अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग कल के दिन में देखने को मिल चुकी है। और यहीं पे मैंने आप लोगों को कल टेलीग्राम ग्रुप में, आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। काफी अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम जो है यहाँ पे कल के दिन में हमें देखने को मिला था मार्केट में और अच्छे खासे जो है एक लॉट के जरिए भी टेलीग्राम ग्रुप पे जो मैं डेमो कॉल देता हूँ वहाँ पे अच्छे खासे प्रॉफिट जो है कल के दिन जो है इन्वेस्टर्स ने बुक भी किए हैं। लिंक आपको भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और ऐसी ही वीडियो जो है मैं आप लोगों के लिए डेली लाता रहूंगा। अगर आपको कुछ सीखने को यहाँ पे मिल रहा है तो आप मुझे प्यारा सा कमेंट करके भी जरूर बता सकते हैं कि, और या फिर कोई भी आपका डाउट है तो भी आप मेरे से पूछ सकते हैं। तो चलिए वीडियो को मैं खत्म करता हूं और अगर आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन करना चाहते हैं तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और कोई डाउट भी पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके भी या फिर टेलीग्राम ग्रुप पे भी पूछ सकते हैं।